लाइक, शेर, सब्सक्राइब और क्लिक अन बेल आइकोन तो नेवर मिस अन अपडेट फ्रम एपेक ऐसा क्या जादू था उनमें? आईए देखते हैं फर्स्ट जुलाई को हमारे देश में डॉक्टर्स डे मनाया जाता है मगर बहुत कम लोग जानते हैं कि ये दिन हम डॉक्टर बिधान चंद्र रॉय के सम्मान में मनाते हैं बी सी रॉय जी एक मल्टे फैसिटिड परसनालिटी थे वो डॉक्टर होने के साथ साथ एडुकेशनेस्ट, समाद सेवी और फ्रीडम फाइटर भी थे और 14 साल के लिए वो बेंगॉल के चीफ मिनिस्टर भी रहे जीवन में उन्होंने बहुत जल्द एक मोटो अपना लिया था जब वो 19 साल की उम्र में मेडिकल की पढ़ाई के लिए कैलकटा मेडिकल कॉलेज आये तो उन्होंने वहाँ एक इंस्क्रिप्शन पढ़ा जिसका मतलब था जो भी काम आपके हाथ लगे उसी पूरी ताकत के साथ करो ये शब्द उनके लिए lifelong inspiration रहे मेडिसिन में higher studies के लिए बिधान जी ब्रिटिन निकल गए मगर वहाँ के college dean ने उनकी application reject कर दी क्योंकि उनमें Asian students को admit करने को लेकर एक हिच की चाहट थी बिधान जी भी जल्दी हार मानने वालों में से नहीं थे वो लगातार apply करते रहे और 30 applications के बाद उन्हें finally admit करना पड़ा वहाँ उन्होंने आसानी से honors degree पूरी कर ली और फिर Dr. Roy ने Royal College of Physicians और Royal College of Surgeons दोनों की fellowship हासिल की जो उस समाने में एक rare और significant achievement था भारत लोटने के बाद Dr. Roy ने provincial health services जॉइन कर ली और practice करने लगे उनका diagnosis बहुत सठीक था कहते हैं कि जैसे ही कोई patient उनकी chamber में आता था वो उसका सिर्फ चेहरा देख कर सूंग कर इलाज बता देते थे Medical practice के साथ साथ वो Calcutta Medical College में पढ़ाने भी लगे इसके बाद उन्हें Calcutta University का Vice Chancellor अपोइंट कर दिया गया इस दोरान उनका कई colleges और संस्थाइं शुरू करने में एहम योगदान रहा जैसे Pharmacy College, जादवपुर TB Hospital, कमला नहरू Memorial Hospital, Victoria Institution और चितरंजन Cancer Hospital डॉक्टर रॉय का मानना था कि जब तक लोग शरीर और मन से स्वस्थ और सशक्त नहीं होंगे तब तक स्वराज्य एक सपना ही है ये तब तक नहीं होगा जब तक माताओं के पास बच्चों की देखभाल करने के लिए अच्छा स्वास्थ और बुद्धिमत्ता नहीं होगी और इसी लिए डॉक्टर रॉय ने खास महिलाओं और बच्चों के लिए चितरंजन सेवा सदन खोला इनेशली महिलाओं में हॉस्पटल आने को लेकर एक जिजग थी इसके सेलूशन के लिए डॉक्टर रॉय ने फीमेल नर्सिस की ट्रेनिंग के लिए स्कूल इस्टैबलिश किया ताकि अकेले महिलाओं अस्पताल में कम्फटबल महसूस करें डॉक्टरी प्रैक्टिस करते वक्त उन्होंने जनता की दुर्दशा और गरीबी को करीब से देखा उन्हें लगा कि देशवासियों के कल्यान के लिए उन्हें डॉक्टरी के अलावा और भी कुछ करना पड़ेगा और वो पॉलिटिक्स से जुड़ गए क्यूंकि उनकी सूच लोगों की समस्याओं का समाधान करना था पॉलिटिक्स में भी वो लोकप्रिय हो गए और सुभाश चंद्रबोस के बाद वो कैलकटा के मेयर भी रहे इसी बीच डॉक्टर रॉय की गांधी जी से डार्जलिंग में मुलाकात हुई और दोनों की अच्छी दोस्ती हो गई और वो जल्द ही उनके पर्सनल फिजीशन भी बन गए सिविल डिस ओबीडियन्स मूव्मेंट में भी उन्होंने हिस्सा लिया और 1933 में जब गांधी जी पूने में 21 दिन फास्ट कर रहे थे तो भी डॉक्टर रॉय उनकी देखभाल के लिए साथ थे आजादी के बाद डॉक्टर रॉय को एक बड़ी जिम्मेदारी सौंप दी गई पश्चिम बेंगॉल नहरूजी और वल्लब भाई पटेल को डॉक्टर रॉय पर बहुत भरोसा था और इसी लिए उन्हें बेंगॉल का चीफ मिनिस्टर बनने का ओफर दिया गया बेंगॉल उस वक्त पार्टीशन के बाद हुई कमीनल वाईलेंस, फूड शॉर्टेज, अनिम्प्लॉयमेंट और रेफुजीज की रिहबिलिटीशन जैसी समस्याओं से जूज रहा था स्थिती बहुत खराब थी डॉक्टर रॉय ने इसको एक चैलेंज समझा और धीरे धीरे बेंगॉल को एक प्रॉब्लमाटिक स्टेट से एक प्रॉस्पेरस स्टेट में बदल दिया इसलिए डॉक्टर बीसी रॉय को आर्किटेक्ट औफ मॉडन बेंगॉल भी कहा जाता है अपने पॉलिटिकल करियर के हेक्टिक शेडियूल में भी भले ही वो MLA रहे, मेयर रहे, चीफ मिनिस्टर रहे फिर भी वो किसी तरह एक घंटा निकाल कर गरीब और जरूरत मंद पीशिंट्स को जरूर देखते थे 1961 में सरकार ने उन्हें भारत रतन से सम्मानित किया बिधान चंदर रॉय जी के लिए सेवा ही जीवन था पूरा जीवन उन्होंने देश और देशवासियों की सेवा में समर्पित कर दिया